अनिमल स्टूडियो और अदित्या जुडवा हैं और आज हम बनाएंगे ये एक हैन और एक काव हमारे हैं प्रिंट जानवर बनाने के लिए हमें चाहिए अलग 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 पोस्ट कालर ताकि आप किसी भी रंग में अपना जानवर बना सकें पेंट ब्रश एक काला माकर फेल्ट पेपर अपने इमल सजाने के लिए कोई ग्लू, कैंची, बॉर्डर बनाने के लिए रंग बे रंगे या प्रिंटेट कागस, काली उन, गूगली आइस और कलर सीक्विन्स तो हम शुरू करते हैं तुम्हें अपनी गाए किस रंग में बनानी हैं? अपने अंगूठे से हम गाय का चेहरा बनाएंगे अब ब्रश से बनाते हैं गाय की पूँच अब जब तक हमारी गाय सूख रही है, हम इस काले फैल के कुछ आकार काट लेते हैं जैसे अलग-अलग तरह के सर्कल, गाय के धब्बों और खुरों के लिए हम आज पिंक गाय बना रहे हैं, इसलिए उसके काले खुर और काले धब्बे बनाएंगे चलो इसे काट लेते हैं अब जब हमारी गाय सूख चुकी है, इस पे कुछ स्पॉट्स चिपका देते हैं कुछ स्पॉट्स लगाओ ये गोल वाले ओके, बहुत अच्छे चलो अब ये छोटे वाले भी चिपका देते हैं, ऐसे गाय के काले खुर होते हैं, तो अब हम इसे भी चिपका देते हैं एक, दो, तीन, चार इसे लो और इसे चिपका दो ये रहा अगला वाला डू इट ये डू इट ये, डू इट ये फैंटास्टिक पूँच बनाने के लिए हम लेंगे थोड़ी काली उन इसके छोटे टुकरे काटे और पूँच पर चिपका दीजे ये बन गई एक बढ़िया काली पूँच अब लीजे काला माकर और बनाते हैं गाय का चेहरा आप बना सकते हैं हैपी काव, सैड काव या परिशान काव ये रही दो आखें ना और दो कान देर यू गो लग रही है न एक हैपी काव और अब हम लगाते हैं कुछ शाइनी सीक्विन्स ओके और छिड़क देते हैं और आपकी काव हो गई रेडी वाउ क्या हम इस पर पिंक बॉर्डर लगा दे ये और ये वाला ये गिल जाएगा हम इसे चिपका देंगे और अब इस तरफ भी बड़ी वाली तरफ भी क्या तुम कुछ ग्लू लगाओगी वेरी गुड और यहां यहां पे भी येस अब तुम इसे चिपकाओ थोड़ी ग्लू इस पर भी लगाओ वेरी गुड क्या अब तुम चिपकाने के लिए तयार हो और पकड़ो इसे फोल्ड इट ओके वेरी गुड इस तरव भी लगा देते हैं मेरी गाय तयार है हैंट प्रिंट आनिमल बनाना बहुत ही आसान और मज़ेदार है और आपको चाहिए पेंट, ब्रश और अपनी इमाजिनेशन तो अलग-अलग आनिमल्स बनाने की कोशिश कीजिए तब तक मैं सोचती हूँ कि आनिमल स्टूडियो के नेक्स्ट सेशन में क्या करना है तब तक के लिए बाई-बाई है तुम झालग-बाई